हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल मल्टी के वेल्थ पर बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव रहेगा क्योंकि हम जानेंगे
भारत सरकार द्वारा शुरू की गई बेहद ही सफल और लोकप्रिय योजना के बारे में, वो है sukanya samriddhi yojana. आप में से ज्यादातर लोगों ने sukanya samriddhi yojana के बारे में जरूर सुना होगा। जरा सोचिए कि अगर आप हर साल सिर्फ पचास हजार रुपए जमा करें, इन्वेस्ट करें, तो पंद्रह साल में आपके पास होंगे साढ़े सात लाख रुपए इन्वेस्टेड और मैच्योरिटी पर आपको साढ़े चौदह लाख का इंटरेस्ट भी मिलेगा। मतलब आपको साढ़े सात लाख प्लस साढ़े चौदह लाख यानी कि टोटल बाईस लाख का एक लमसम अमाउंट मिल जाएगा। और पचास हजार ईयरली का मतलब है कि आपको सिर्फ चार हजार रुपए मंथली इन्वेस्ट करना है और आपको सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट का पर एनम का शानदार रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है, जो कि एब्सोल्युटली टैक्स फ्री है under section ten of IT act. और अगर इस इन्वेस्टमेंट के पीछे का रीजन बहुत स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि आपकी बेटी की शादी या आपकी बिटिया की हायर एजुकेशन के लिए, तो आपको नेचुरली मोटिवेशन आ ही जाता है इन्वेस्टमेंट के लिए। तो आप मान लीजिए कि अगर आपकी बेटी के लिए आप ज़्यादा भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी कि पचास हज़ार की जगह आप डेढ़ लाख भी सालाना आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप डेढ़ लाख हर साल इन्वेस्ट करते हैं तो आपके पास एक डिपॉजिट इकट्ठा हो जाता है 22.5 लैक्स का, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है और इस पर आपको पूरे 43 लाख का इंटरेस्ट भी मिलेगा, यानी कि 22.5 लाख और 43 लाख का टोटल 66 लाख एक बड़ी रकम आपको मिल जाएगी। तो अब आप सोचेंगे जब आपकी बेटी 18 या 21 साल की होगी तो यह पैसा उसकी हायर एजुकेशन या फिर उसकी शादी के लिए आपके लिए कितना काम आएगा, आपको कितनी मदद कर सकता है। तो चलिए आज हम डिटेल में बात करते हैं sukanya samriddhi yojana के बारे में। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम sukanya samriddhi yojana account खोल सकते हैं। सेकंड, हम जानेंगे कौन-कौन इस अकाउंट को खोलने के लिए एलिजिबल है, यानी कि कौन-कौन इस अकाउंट को खोल सकता है। फिर हम जानेंगे इस अकाउंट का ड्यूरेशन क्या है, आप कितने टाइम तक इसको इन्वेस्ट कर सकते हैं या आपको कितने टाइम के बाद इसमें पैसा मिलेगा। फिर हम जानेंगे कि कितना अमाउंट आप डिपॉजिट कर सकते हैं। फिर हम जानेंगे इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में। इसके बाद हम बात करेंगे आप पैसे को कब निकाल सकते हैं और हम बताएंगे इसके टैक्स बेनिफिट्स के बारे में कि आपको इस पर कितना टैक्स देना पड़ेगा या आप इस पे कितना टैक्स बचा सकते हैं या फिर इस पे कोई टैक्स नहीं लगेगा।
और सबसे लास्ट में हम आपको बताएंगे एक bonus tip, how to earn more interest than a normal person, कि आप एक नॉर्मल बंदे के, एक नॉर्मल पर्सन के मुकाबले कैसे ज़्यादा इंटरेस्ट अर्न कर सकते हैं अपने टोटल इन्वेस्टमेंट पर। तो आइए अब जानते हैं how to open Sukanya Samriddhi Yojana account. Sukanya Samriddhi Yojana account किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस में खुलवाया जा सकता है। आप अपना sukanya samriddhi yojana account भारत में कहीं पर भी ट्रांसफर करा सकते हैं, एक पोस्ट ऑफिस या बैंक से दूसरे पोस्ट ऑफिस या बैंक में। तो बहुत ध्यान देने वाली बात है कि हम बोल रहे हैं sukanya samriddhi yojana account, तो क्या ये बैंक अकाउंट होगा या पोस्ट ऑफिस अकाउंट होगा? तो क्लैरिटी के लिए आपको बता दें, अकाउंट का मतलब है जो भी अकाउंट sukanya samriddhi yojana की इन्वेस्टमेंट के लिए आप ओपन करेंगे, इसके तहत आप खुलवाएंगे, वो होगा sukanya samriddhi yojana account जिसमें आप इन्वेस्ट करेंगे। ये कोई बैंक अकाउंट नहीं है, ये कोई पोस्ट ऑफिस अकाउंट नहीं है, ये टोटल आपका जो आप sukanya samriddhi yojana की इन्वेस्टमेंट के पर्पज से ओपन करेंगे वो अकाउंट होगा sukanya samriddhi yojana account. सेकेंड हम बात करते हैं कि इसमें अकाउंट होल्डर कौन-कौन हो सकता है। तो अकाउंट होल्डर कहें या खाता धारक कहें, तो खाता धारक होगी गर्ल चाइल्ड या आपकी बिटिया, जिसके लिए आप sukanya samriddhi yojana account open करवा रहे हैं। ना ये पेरेंट्स के नाम हो सकता है, ना ही ये लीगल गार्जियन। अकाउंट होल्डर इसमें सिर्फ बिटिया रहती है, आपकी गर्ल चाइल्ड रहती है। Sukanya Samriddhi Yojana account government savings promotion act 1873 के तहत ओपन किया जाता है। sukanya samriddhi yojana account को कोई भी लीगल गार्जियन अपनी बेटी के नाम से ओपन करा सकता है। अकाउंट ओपनिंग की डेट पर बेटी की उम्र 10 साल से कम होनी चाहिए। एक अकाउंट होल्डर या कहें तो एक बेटी के नाम पर एक ही अकाउंट ओपन कराया जा सकता है। अकाउंट ओपन कराने के लिए बिटिया का बर्थ सर्टिफिकेट अनिवार्य है। जानना चाहेंगे एक बेटी से एक अकाउंट खुलवा सकते हैं और मैक्सिमम दो, तो एक फैमिली के मैक्सिमम दो बेटियों के लिए ये अकाउंट ओपन कराया जा सकता है। जानते हैं कि आप कितना पैसा और कब कब जमा करा सकते हैं। आप sukanya samriddhi yojana account में मिनिमम ढाई सौ रुपये से अकाउंट ओपन करा सकते हैं और आपको हर साल पचास रुपये के मल्टीपल में यानी कि मिनिमम ढाई सौ रुपये जमा करा सकते हैं। एक वित्तीय वर्ष में डिपॉजिट डेढ़ लाख से एक्सीड नहीं कर सकता या ज़्यादा नहीं हो सकता। ज़्यादा अमाउंट पर अकाउंटिंग एरर से या किसी भी रीज़न से अगर आपका डिपॉजिट ज़्यादा हो जाता है तो उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा।
और अगर आप किसी कारण से किसी वर्ष में अपनी इकाई या डिपॉजिट नहीं जमा करा पाते तो पचास रुपए की पेनल्टी, मिनिमम पेनल्टी से आप उसे दोबारा से एक्टिवेट करा सकते हैं। हालांकि आपको प्रति इकाई या जो भी आपने डिपॉजिट किया है आपकी डिफ़ॉल्ट से पहले या डिफ़ॉल्ट के बाद में आपको उस पर पूरी कंप्लीट अमाउंट पर आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो अब हम जानते हैं कि इसके टेन्योर के बारे में। sukanya samriddhi yojana account खोलने की डेट से 15 साल तक आप इसमें पैसे जमा करा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि हम पैसे कब निकाल सकते हैं। हम सिर्फ दो सूरतों में या दो रीज़न से अपना अमाउंट विड्रॉ कर सा-, करा सकते हैं, यानी कि विड्रॉल ऑफ मनी आप सिर्फ बच्चे की एजुकेशन के लिए निकाल सकते हैं और वो अमाउंट आप निकाल सकते हैं सिर्फ 50% मैक्सिमम। दूसरा, आप सारा अमाउंट निकाल सकते हैं और अकाउंट क्लोज कर सकते हैं अगर आप बच्ची की शादी कर रहे हैं, लेकिन उसमें कंडीशन में आपकी बेटी की उम्र 18 साल से ऊपर होनी चाहिए। अब जानते हैं sukanya samriddhi yojana की अकाउंट की मैच्योरिटी कब होती है। अभी हमने जाना कि आप विड्रॉ कब करा सकते हैं, कि आपकी अभी मैच्योरिटी नहीं हुई है, आपने उससे पहले विड्रॉ कराया है, तो इन दोनों रीज़न में आप विड्रॉ करा सकते हैं जो हमने अभी डिस्कस किए। बट अगर आप शादी के लिए या एजुकेशन के लिए आपके पास ऑलरेडी फंड्स हैं और आप नहीं निकालते हैं तो आपका फंड मैच्योर कब होगा? sukanya samriddhi yojana account खोलने के 21 साल बाद यह मैच्योर हो जाता है और आपको आपका सारा पैसा, प्रिंसिपल और आपका इंटरेस्ट मिल जाता है। अब जानते हैं sukanya samriddhi yojana का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट, यानी कि आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो आपके जमा किए हुए पैसों पर आपको sukanya samriddhi yojana account में इंटरेस्ट रेट जो मिलेगा वो है 7.60%। एक शानदार रिटर्न जो कि फुल्ली सिक्योर्ड है और एक बहुत ही शानदार और उम्दा रिटर्न है। sukanya samriddhi yojana account का इंटरेस्ट पीपीएफ अकाउंट से हमेशा 50% ज़्यादा होता है या फिर ऊपर रहता है। तो अब आप ज़रूर जानना चाहेंगे इसके टैक्स बेनिफिट्स के बारे में, तो बिल्कुल भी देर ना करते हुए हम बात करते हैं इसकी टैक्सेशन के बारे में। तो जो भी आपकी जमा राशि है वो क्वालिफाई करती है डिडक्शन आईटी एक्ट सेक्शन 80C के तहत, जो आप डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। दूसरा, जो भी आप इंटरेस्ट अर्न करेंगे sukanya samriddhi yojana account में वो पूरा टैक्स फ्री होगा आईटी एक्ट सेक्शन 10 के तहत। तो आप टैक्स बचा भी सकते हैं और आपकी जो अर्निंग होंगी उस पर भी आपको कोई टैक्स नहीं देना है। और थर्ड पॉइंट टैक्सेशन में हमारा है कि sukanya samriddhi yojana triple E category में आती है, यानी कि एग्जाम्प्टेड, एग्जाम्प्टेड और एग्जाम्प्टेड। जैसे कि tax on investment exempted, tax on interest exempted, tax on withdrawal और मैच्योरिटी इज टोटली एग्जाम्प्टेड। अब हम लास्ट में बात करेंगे अपनी बोनस टिप के बारे में। तो अब हम आपको बताएंगे कि आप कैसे सु-, अपने sukanya samriddhi yojana account से मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं। आपको जो sukanya samriddhi yojana account में इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो आप महीने की 5 तारीख से पहले करें, क्योंकि महीने की 5 तारीख के बाद उस रकम पर उस महीने कोई भी जो भी आपने राशि जमा की है, जो भी आपने डिपॉजिट किया है, उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। इंटरेस्ट 5 तारीख तक की जमा की गई राशि पर ही मिलता है। जैसे कि अगर आप 10,000 रुपये जमा करते हैं 4 जनवरी को, तो आपको जनवरी के महीने पर उस पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। अगर आप अपना पैसा 5 तारीख या 5 तारीख के बाद डिपॉजिट करते हैं, जैसे 6 जनवरी, 9 जनवरी या किसी भी तारीख पर, तो आपको उस महीने में आपको कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। तो आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
Thanks for watching our video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। For more updates please press the bell icon. So let's get started with Multicap Wealth.